प्रणाइब हो आपको जैसे कि पता होगा कि ओनलाइन स्टार्ट वो रहे हैं तो हम जब तक आपके टेस्ट चलेंगे जैसे कुछ बच्चों का कमेंट आया था कि सब्सक्राइब कर वा दे हैं तो इसलिए मैंने सोचा है कि जब तक टेस्ट सेले हैं आपके अब डेली दो-दो होने है ठीक है और मैठ के अगर देखा जाए तो वीक में दो बार आपको देने है ठीक है तो थोड़ा हम रिवीजन करेंगे अब तो जो सेट का चैप्टर है इसका एक टेस्ट आप दे चुके हैं आई हो आपने अच्छा किया होगा तो नैस्ट पोर्शन है वो मैं ले लेता हूं तो उसमें इसलिए वस आपके पास पहुंच चुका होगा कि कुण साथ से ले वो जो टोपिक्स हम आएंगे वाकि मैं फिस से बता रहता हूं जो आपका उप्रेशन ओन सेट्स है जहां से स्टार्ट होगा वेंड डियाग्राम और जो आगे उसकी प्रेक्टिकल अप्रिकेशन है वो इस जो आपका टेस्ट होगा यह टेस्ट नंबर जो टेस्ट है इसमें कवर होगी ठीक है चलिए हम स्टार्ट करते हैं ओप्रेशन ओन सेट्स यह मैं रिवीजस टाइप ओफ यूगा इसकी पूरी डिटेल के लिए आप क्योंकि मैं ऑव्विजस है की डिवाईजी करवाऊंगा और आपको पूरी एक्स्प्रेशन जो कि मै वीडियोज हैं आपकी सेट की उसमें आप उनकी है प्लीजी आपको कम्प्लीट समझ में आ जाएगा ठीक है तो मैं चाह रहा हूं कि एक दिन के अंदर रिवाईज करा जो आपको दोड़ा देखें ओप्रेशन उन सेट्स तो यह टोपिक आपका आएगा तो प्रेशन में ह पर मैं एड मतलब प्लस नहीं कर रहा हूं कठे लिग देना है एक और बी को भी जो कोमन है वो से फेकी बार आएंगे जैसे कि ए हैं इसमें है वन टो थ्री फॉर बी है फॉर फ़फव सिक सेवन अब आपको क्या करना है यूनिन करना है ठीक है यह इसका सिंबल होता है यू तो ए यूनिन बी का मतलब दोनों के गठा कर दिया तो वन टो थ्री फॉर फाइव सिक सेवन ठीक है तो यह आपका रिजल्ट है ठीक है तो यह तो था यूनिन अब इसकी कुछ प्रोपर्टिस देखते हैं अगर ए यूनिन भी है जो वो बी यूनिन एकी को ला जाए तो इ होता ही है यह कंडिशन ने धाना किये कि एक और भी अगरें अगर हम या बी का एसे करें एक ही बाद तो दोनों का रिजल्ट क्या हैगा सेम लेगा धर इस कोड़ा कुमिटेटिटिव लो मिंस के यूनिन भी इस एक्वल टू बीन आप इसी में देख सकते है अगर आप मैं एक और एक और यूनिन करों तो क्या आएगा तब रिजल्ट 456 स्क्साइद 1234 वाएगा और चैंज हो सकते हैं तो उसमें कोई फ़र्क नहीं है तो इसके बाद देखते हैं ऑसके जो जो एस में क्या है कि माली जो मारे पास तीन साट है अब्र तीस ए पर आप ए और बीकर य कर रहें जी के साथ ठीक है यह आप क्या करें कि पहले तो भी और सी का यूनिन कर दिया फिर उसका एसे कर रहे हैं तो दोनुंका रिजल्ट कहेंगा सेम आएगा तो यह है एसोशीयटिव लोग उसके वादा है लोफ आडेंटिटीटिटिए एलिमेंट लोफ आईटिटी अलिमेंट का मतलब है अगर आप एका यूनिन कर रहे हैं फाई के साथ एमटे सेट के साथ तो अगर आप एका यूनिन पैसे के सांथ आई है उसके बाद आता है लम फियुनिन को अगरा आप एका यूनिन कर रहे है यूनिन सेट के साथ तो जो रिजल्ट जाएग व tartag anger टीए भी ये धा फ्किरेशन अट ऐस टीडिया預 Ländern गण apro अब हम बात करते हैं second operation that is called the intersection जैसे कि आप देख पारें स्क्रीन पर अब यह second operation है इंट्रसेक्शन और सेट्स अब intersection का मतलब जैसे कि आप देख पारें common common में आप समझ गए होंगे कि अब हमने दे रखे हैं और भी देखिए one two three four three four five six इन में ज्यांट से देखिए यह जो मैंने red mark का रखा है यह common portion है दोनों का क्योंकि three four a में भी आ रहा है और three four b में भी आ रहा है बस आपको intersection में यही common portion लिखना है तो ए intersection भी आ जाएगा 3,4 इसका जो सिंबल होता है intersection का यू कोल्टा करके लिखती चीए intersection भी बनी गया 3,4 ठीक है तो समझ गए होंगे आप की जो intersection है इसमें हमें क्या लेना है common elements लेना है जो दोनों में अगर कोई भी common ना है तो आप 5 लिख दीजिए खाली empty set पराहा दीजिए अगर कोई common ना है ठीक है और ऐसे से जिन में कोई भी common ना हो उनको disjoint set बोलते है ठीक है अगर ए intersection भी 5 आ जाए इट मेंज we can say that a and we are disjoint मतलब उसमें कोई भी joint नहीं है मतलब कोई भी common नहीं है अब बात करते हैं commutative law के commutative law में देखिए a intersection b क्या है b intersection a यह दोनों क्या होंगे equal आए इसमें आप यह एक चीज़ लेख भी सकते हैं कि कि इफ a intersection b is equal to 5 अगरे क्या जाए फाइ आजाए तो एन बी आर कॉल्ड कि डिश्चोंट सेट्स ठीक है हम क्या बोलेंगे डिश्चोंट सेट बोलें अब देखते हैं जो इसकी परपर्टेजर फर्स्ट कॉमेटेटिव लो जैसे की पिछली पर उसमें किया तो अपरेशन में हमने यूनियन के ऐसे intersection में है अगर आप ए और बी का इसाथ कर जो ठीक है तो मैं बता चुक हूं वोटर से दिफ्रेंट कुछ भी नहीं पड़ेगा वन टू अगर एक्रेवले में अधि तो ए इंटरेक्शन बी टु आयेगा और बी इंटरेक्शन वी जूए तो यह इंटरेक्शन एक्वल होता है किसके बीडि इंटरेक्षिन एक है यह है कुमिंटेटिटिव ठीक है उसके बाद देखिए एसोसियेटिव लोग में क्या है कि अगर आप ए और भी आपके पास माली जी तीन सैट है आप ए और बी का इंटरेक्षिन कर रहा है पिर उसका सी के साथ कर रहे है य लोल आई का मतलब कि अगर आप आप एकिसी एंपाय का सद्ट करते एक ए साथ तो जो कॉमन हाँ क्या थे क्या क्या συक्ष्ट एक को लिए को क्या निए को ने फाइज सबस्क्राइब अब यह मैं सोचे कि यह फाई सैट है ठीक है तो किली आया क्योंकि जो कोमन है उन में पुछ यह नहीं कि तो कुस्त कोमन ही नहीं ही ठीक है तो इसका मतलब रिजल्टीक आया जीरुवाया तो इसलिए हम नहीं मुक्त हों में कहा टो यह था हमारा थ ourselves लो ओफ फाइड धर प्रोपर्टी ठीक है अब बात करते हैं इसकी नेस्ट प्रोपर्टी की वो है यह लो फ जुनियन लो फ यूनियन का मतलब आकर आप यूनियन के साथ इंट्रेसेक्शन करते हैं एका तो रिजल्ट क्या आएगा एंगा एह है मालो 1-2 यूनियन 1-2-3-4 अ कि अधिक है अबनेक्स ट्राइडम पो टैंट लो जो यह है आईडम पो टैंट लो इसका मतलब है कि अगर आप एसेट का एके साथ इंट्रेस सेक्शन कर रहे है तो बिस दोने सेट जब सेम है तो उनका चाही यूनियन कर लो शाही इंट्रेसेक्शन कर लो जईर्ट विल भ कि जैसे A का अगर आप intersection ले रहे हैं B union C के साथ यह आप ध्यान लखें कि इसमें B C तीन सेट होंगे और दोनों प्रेशने कठे लगेंगे तो अगर A का intersection करें B union C के साथ तो result क्या आएगा यह देखिए पहले जाके B के साथ intersection करेंगा फिर union करेंगा एक C के साथ फिर intersection करेंगा यह result आएगा तो इसको आप यह बोल सकते हो intersection distributes over union ठीक है आप इसमें symbol change भी कर सकते हो अगर आप यहाँ पर union करते हैं इसके according यहाँ पर symmetry wise यह भी change हो जाएगा ठीक है तो यह था हमारा जो operation on sets ठीक है अब एक आता है इसमें वेंड डाइग्राम है portion वह हम next video में cover करेंगे ठीक है तो आपको समझने आ गया हो गए है तो घर पे रहिए स्वस्थ रहिए सेफ रहिए और practice करते रहिए ठीक है thank you very much